अभी तक जो भी कैंडिडेट एग्ज़ाम दिए हैं, लगभग अभी जो एग्ज़ाम देने वाले हैं उनका भी ऐसा ही रिजल्ट आना ही चाहिए। तो इस आधार पर जो फाइनल MERIT LIST होगा तो क्या CUT OFF रहेगा और रिजल्ट 10 मार्च तक यानी कि MERIT LIST जारी हो जाएगी। तो वीडियो को आप अंत तक देखिए, पेपर टू में कितने सीट पर कितने अभ्यर्थी दे रहे हैं परीक्षा और फाइनल CUT OFF क्या रहेगा। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें ताकि STET 2019 की सभी महत्वपूर्ण न्यूज़ आपको हमेशा मिलते रहें और वीडियो को लाइक कर दें, अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दें। पेपर टू में minimum qualifying marks category wise अगर देखा जाए तो डेढ़ सौ नंबर की परीक्षा हुई थी, जिसमें जनरल कैंडिडेट को 50 प्रतिशत अगर अंक आ जाता है यानी कि 75 नंबर आ जाता है तो वो क्वालिफाई होते हैं। और B C, E B C, S C, S T या पी एच कैंडिडेट हैं तो अगर उनका 45 प्रतिशत नंबर आ जाता है तो वे क्वालिफाई, यानी कि 68.5 यानी 68 नंबर भी है तो आप क्वालिफाई हैं पेपर टू में। तो अब जानेंगे कि किस सब्जेक्ट में कितनी वैकेंसी है और कितने कैंडिडेट ने इस बार एग्ज़ाम दिया है 26 फरवरी की परीक्षा को जोड़कर। तो इंग्लिश सब्जेक्ट में टोटल पोस्ट है 2125 पेपर टू के लिए, जिसमें कि 6370 अप्रॉक्स कैंडिडेट एग्ज़ाम दिए हैं। मैथमेटिक्स में 2104 सीट है, जिसमें कि 21041 के लगभग विद्यार्थी अपीयर हुए हैं। फिजिक्स में दो हज़ार तीन सौ चौरासी सीट यानी कि पोस्ट है, जिसमें कि सोलह हज़ार छः सौ सतासी के अप्रॉक्स विद्यार्थी सम्मिलित हुए हैं। केमिस्ट्री दो हज़ार दो सौ इक्कीस सीट है। सबसे मतलब कि सभी कैंडिडेट मिलाकर इसमें इस सब्जेक्ट के लिए तेरह हज़ार तीन सौ पच्चीस कैंडिडेट अपीयर हुए हैं।
जूलॉजी में 723 पोस्ट है, सीट है, जिसमें कि दो हज़ार आठ सौ बिरानवे अप्रॉक्स कैंडिडेट अपीयर्ड हुए हैं। बॉटनी में 835 पोस्ट है, जिसमें कि 2505 अप्रॉक्स विद्यार्थी अपीयर हुए हैं एग्ज़ाम में। और कंप्यूटर साइंस में एक हज़ार छः सौ तिहत्तर पोस्ट की वैकेंसी है थी यह है, इसमें कि आठ हज़ार तीन सौ पचहत्तर अप्रॉक्स कैंडिडेट बैठे हैं। जैसा कि बिहार बोर्ड का नोटिस भी आया था 28 जनवरी का, जब एग्ज़ाम का एडमिट कार्ड जारी किया गया कि दो लाख से ऊपर कैंडिडेट हैं, जिसमें कि सिर्फ पेपर टू में सत्तर हज़ार से ऊपर विद्यार्थी हैं और एक लाख इक्यासी हज़ार के आसपास पेपर वन में कैंडिडेट्स हैं। तो किस सब्जेक्ट में कितना कंपटीशन है, वीडियो को आप अंत तक देखें। देख सकते हैं इंग्लिश में तीन सीट मतलब कैंडिडेट में कंपटीशन है तो एक का सीट फाइनल हो जाएगा मेरिट। मैथमेटिक्स में सबसे ज़्यादा दस में से एक फाइट है। फिजिक्स में सात कैंडिडेट में एक का मेरिट बनेगा। केमिस्ट्री में छः में एक, जूलॉजी में चार में से एक का, बॉटनी में तीन में एक का और कंप्यूटर साइंस में पाँच में एक का। अगर ओवरऑल देखा जाए तो पेपर टू के लिए छः कॉम्पिटिटिव स्टूडेंट में एक का यानी मेरिट बनेगा जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है ये सब्जेक्ट पर। तो आखिर क्या कट ऑफ रहेगा? तो कट ऑफ पर अगर चर्चा करें तो जो भी सब्जेक्ट होगा उसमें अगर you are category यानी अनरिजर्व्ड कोटा से आप हैं और आप 110 से 115 के बीच में आपका नंबर है पेपर टू में, तो आपका मेरिट फाइनली होगा ही होगा। और इससे पाँच नंबर डिक्रीज करते चले जाइए सभी कैटेगरी में। ई डब्ल्यू एस में हैं आप अगर, तो आपको अगर 105 नंबर है तो आपका फाइनल मेरिट अवश्य होगा। बीसी कैंडिडेट हैं बीसी कैटेगरी के, तो आपको 100 मार्क्स अगर है तो आपका अवश्य होगा। ईबीसी कैंडिडेट हैं 95 या उससे ऊपर है तो आपका अवश्य होगा। एससी कैटेगरी में है और अगर आपका 85 से 90 के बीच में है तो आपका अवश्य हो जाएगा। और एसटी कैटेगरी में है तो भी आपका अगर 80 टू 85 के बीच में तो अवश्य हो जाएगा। और वुमेन या पीएच कैंडिडेट हैं तो आप अगर क्वालिफाई कर गए हैं 75 से ऊपर है आपका, तो आपका अवश्य सिलेक्शन होगा। यही अगर फीमेल कैंडिडेट्स की बात करें इन्हीं कैटेगरियों में, तो यूआर में अनरिजर्व्ड कोटा में अगर आप हैं तो अगर आपको 100 नंबर आ रहा है तो आप सिक्योर हैं, MERIT LIST में आपका हो जाएगा। ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट हैं, आपको अगर 95 आ रहा है तो आपका पेपर टू में हो जाएगा, किसी भी सब्जेक्ट में हो। मैथ में थोड़ा बढ़ सकता है, बाकी सब्जेक्ट में अवश्य हो जाएगा अगर आपका 95 है तो। बीसी कैटेगरी में अगर आप हैं, आपको 95 या 90 इन दोनों के बीच में है तो आप अवश्य आपका मेरिट होगा पेपर टू में। ईबीसी कैंडिडेट फीमेल अगर आपको 85 से एबव है तो आपका अवश्य होगा। एससी में 80 एबव है तो हो जाएगा। एसटी है वो उसमें भी 80 एबव है या आप 75 80 के बीच में हैं तो भी आपका सिलेक्शन अवश्य होगा। वोमेन या पीएच कैंडिडेट हैं तो आप अगर क्वालिफाई कर जाएं तो अवश्य ही आपका मेरिट हो जाएगा फीमेल कैंडिडेट में। तो अंत में वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। सफल होने के लिए सफलता की इच्छा असफलता के भय से अधिक होनी चाहिए। आप अपने एग्ज़ाम की जो भी नंबर आया है आपको एग्ज़ाम का, आप हमें फीडबैक ज़रूर दें, कमेंट करें आपका किस पेपर में किस कैटेगरी में कितना मार्क्स है और आप किस ज़िले से हैं। वीडियो को ज़रूर से शेयर कर दें अपने सभी दोस्तों को और वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।